मेरा नाम विक्रम है। मैं आज बैठा हूँ चंचलेश साहू के साथ, जो पिछले सात सालों से डिजिटल ग्राफिक्स की दुनिया में काम कर रहे हैं। आप छिंदवाड़ा में छोटे बिजनेसेस से लेके बड़े बिजनेसेस तक जितनी भी आप पोस्ट देखते हो, वो सारी पोस्ट यहाँ से डिज़ाइन की जाती है। तो आइए आज हम इनसे जानते हैं कि ये किस तरह से ये सारी पोस्ट डिज़ाइन डिज़ाइन करते हैं और टोटल ये कितनी अर्निंग कर लेते हैं और किस तरह से इन्होंने अपनी जर्नी की शुरुआत की। तो चंचलेश भाई, बताइए आप अपने बारे में।
नमस्कार, मेरा नाम चंचलेश साहू है और मैं छिंदवाड़ा का रहने वाला हूँ। बेसिकली मैं सोशल मीडिया के लिए पोस्टर, बैनर इस टाइप की चीज़ें ग्राफिक्स जो होती हैं वो डिज़ाइन करता हूँ और
कितनी कितनी अर्निंग इससे हो जाती है?
पर पोस्ट के हिसाब से रेटिंग जाती है, पर पोस्ट के हिसाब से पेमेंट पे किया जाता है।
पर पोस्ट कितना?
पर पोस्ट कस्टमर के ऊपर डिपेंड करता है, ढाई सौ रुपये, तीन सौ रुपये, दो सौ रुपये, जिस टाइप से कस्टमर, जिस टाइप से उसका काम, उस टाइप से उसकी पेमेंट। हाँ जी।
आपकी शुरुआत कैसे रही, मतलब आपका इंटरेस्ट कैसे आया? आपका पहले बचपन से ही इसमें इंटरेस्ट था या फिर आपको किसी ने बताया कि ये कोर्स करो यार, इससे ज़्यादा फ़ायदा है?
आ, नहीं नहीं, एक्चुअली बचपन से क्रिएटिविटी काफ़ी कुछ थी, तो बस करते करते और देखते देखते सीख गए।
तो कैसे शुरुआत हुई, मतलब एजुकेशन क्या था आपका, फिर उसके बाद कैसे एंटर हुए आप?
बेसिकली मेरा एजुकेशन कंप्यूटर लाइन का कुछ भी नहीं है, मैं टेक्निकल बंदा हूँ। मेरा आ, मैंने आईटीआई किया हुआ हूँ इलेक्ट्रीशियन से, और बस इतना ही है। और ट्वेल्थ कंप्लीट है मेरा। इसके साथ साथ पीजी कॉलेज से मेरा ग्रेजुएशन हुआ। और पर ग्राफिक्स की दुनिया में ऐसा आना हुआ मेरा कि साथ में काफ़ी सारे लोग थे, उनको देखते देखते सीख गए। <laughs> और
टोटल अभी मंथली कितनी इनकम हो जाती है?
यही कुछ पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, ये मतलब काम के ऊपर डिपेंड करता है। अब जिस सीज़न अच्छा फेस्टिवल ज़्यादा आता है ना, तो उस समय अच्छी अर्निंग हो जाती है। और जिस समय जैसे अब कहना चाहिए कि एक समय ऐसा आता है होली के बाद जब फेस्टिवल कम होते हैं, है ना, तब आपकी मतलब अर्निंग उस समय थोड़ी स्लो रहती है। बाकी गर्मी के इवेंट जो से मतलब कहना चाहिए गर्मी के हिसाब से जो छुट्टियों का जो पोस्ट बनती है वो बनाते रहते हैं, खैर काम चल जाता है उससे। पर जब फेस्टिवल मतलब इंडियन फेस्टिवल जब से चालू होते हैं तब से अर्निंग काफ़ी अच्छी हो जाती है।
मीन्स इंडियन फेस्टिवल सीजन जो भी चल रहा होता है, जैसे दिवाली है, होली है, तो उसके समय क्या होता है कि लोगों के ऑफर वगैरह चल रहे होते हैं, तो उसमें सेल्स क्या होता है थोड़ी सी बढ़ जाती होगी, तो पोस्ट वगैरह के ऑर्डर भी आप लोगों को ज़्यादा मिलते होंगे। तो अभी आपको छिंदवाड़ा में मतलब कितने लोगों ने ऑर्डर दिया है, किस किस होटल्स के, किस किस Institution के, कहाँ कहाँ के ऑर्डर्स आपके पास है?
बेसिकली हम लोग अभी ट्वेंटी क्लाइंट्स के साथ काम कर रहे हैं और बेसिकली हर दिन ट्वेंटी पोस्ट बन जाती है। मतलब आपको ट्वेंटी पोस्ट ग्राफिक्स बन जाते हैं, उसमें कोई वो नहीं है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, ये कामठी वाले हैं हमारे पास, है ना। इस टाइप से जो ग्राफिक्स डिज़ाइन होते हैं, है ना। और ये श्रीजी रिसोर्ट का है है ना। ये फूड डे पर बनाया हुआ था, है ना। ये ब्रांच टी वी एस का है ना। और ये PRE-GRADUATE का है, जिस कंपनी के लिए हम साथ में काम करते हैं उस
अच्छा, तो मतलब ये यहाँ पर जो Courses हो रहे हैं, तो ये Courses करने के बाद तो आपकी तरह काम कर पाएंगे और आपकी तरह पैकेज जो आप ट्वेंटी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड ये सब आप अर्न कर लेते हैं, तो ये सब कोर्स करने के बाद ऐसा पॉसिबल है कि जो मेरे स्टूडेंट है, जैसे मैंने किया या मेरे स्टूडेंट्स ने किए, है ना, या जिसे भी मैंने सजेस्ट किया, तो ये कोर्स किसी ने किया तो वो भी आपकी तरह काम करते हुए आपकी तरह अर्न कर लेगा क्या?
बिल्कुल, कोई भी कर सकता है, ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी कर सकता है। बस इतना है कि उसका इंटरेस्ट होना चाहिए। किसी भी काम को लेके सबसे पहले उसका इंटरेस्ट हो तो वो कोई भी काम कर सकता है, ऐसा नहीं है।
अच्छा, और जैसे इंटरेस्ट नहीं करना चाह रहा है तो?
<laughs> तो नहीं, बगैर इंटरेस्ट के तो क्रिएटिविटी आती नहीं है।
अच्छा, जैसे मान लो कि जैसे कोई डॉक्टर है, वो खुद के लिए ये पोस्ट वगैरह बनाना चाहता है, तो क्या वो कर लेगा?
आ, हाँ कर लेगा, पर क्रिएटिविटी होना चाहिए।
क्रिएटिविटी करना पड़ेगा और ये सारी चीज़ें वो यहाँ पर सीख सकता है, है ना।
इंटरेस्ट
तो आगे क्या विचार है आपका? मतलब आगे इस फील्ड में आप और इसी में अर्न करोगे या फिर आगे इसी को कंटिन्यू रखोगे या फिर आगे जाकर इसे स्टॉप करोगे या आगे इसको इंक्रीज करना है?
आगे
बताइए।
नहीं नहीं, आगे इसको कंटिन्यू रखना है, ये तो मेरा हॉबी है। <laughs> मज़ा आता है इस काम करने में। आ, मज़ और इस काम को कभी बंद नहीं करूँगा, मतलब ये कंटिन्यू रहेगा। और इसे बड़ी कंपनियाँ जो होती हैं तो वो खुद ऑफ़र करे तो यहाँ से बैठे बैठे काम किया जा सकता है।
टाइमिंग क्या है आपके ऑफिस की और शाम को मतलब कितना टोटल कितना समय आपको देना पड़ता है?
बेसिकली टाइम तो छः घंटे का रहता है, मगर ऐसा ज़रूरी नहीं है। आपके पास काम है तो काम कीजिए, नहीं है तो छुट्टी मनाइए। <laughs> और काम के ऊपर डिपेंड करता है बेसिकली तो, कि मतलब अगर काम का प्रेशर है तो फिर तो रात के बारह भी बज रहे हैं और एक भी बज रहे हैं। बेसिकली ऐसा तो होता नहीं है, शाम को छः बजे तक फिर काम ख़त्म करके चले जाते हैं।
मीन्स ज़्यादा पोस्ट यदि आ गई, ज़्यादा ऑर्डर यदि मिल गए हैं तो आपको फिर मतलब ज़्यादा समय लग जाता है पोस्ट बनाने में। तो एक पोस्ट बनाने के लिए आपको एवरेज कितना टाइम लग जाता है?
ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटा, एक पोस्ट बनाने के लिए आधा घंटा सफिशिएंट होता है।
मीन्स आधे घंटे में एक पोस्ट आपकी कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, ओके। तो आ, आज हमने जान लिया चंचलेश साहू के बारे में। आप देख सकते हो ऑफिस कि ये किस तरह का ऑफिस है। यहाँ पर बालाजी प्लाजा में ये ऑफिस है। तो यहाँ पर आप ऐसी चीज़ें सीखेंगे कि पूरे छिंदवाड़ा में आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो आइए अब हम अंदर का जो है विजिट कर लेते हैं, अंदर किस तरह का ऑफिस है।
यहाँ पर वैभव सर हैं, तो अभी वो फ़िलहाल है नहीं यहाँ पर, तो जैसे ही वो कभी आएंगे तो मैं इन-, इन्हें कभी वीडियो में लाने की कोशिश करूँगा। ये इनके सर्टिफिकेट्स हैं, तो इस तरह के सर्टिफिकेट्स आपको मिलेंगे जब आप ये कोर्स करोगे। मैं आपको और पास लाकर कोशिश करता हूँ दिखाने की। जैसे कि ये देखिए, ये गूगल की तरफ से ये certificate, I hope you, you can see that, ये गूगल की तरफ से है ये सारे सर्टिफिकेट्स, और ये सारे फ्री हैं। आपको ये पता होना चाहिए, आप खुद भी सेल्फ कर सकते हो और यहाँ से भी आप गाइडेंस ले सकते हो। So I hope you have enjoyed our video. Thank you so much for listening.